एसिडिटी की समस्या में इस सिरप का उपयोग किया जाता है। एसिडिटी के कारण अगर उसके सीने के नीचे बीच में एक जलन की समस्या होती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं Megalate and simethicone oral suspension syrup के बारे में। जान लेते हैं इस सस्पेंशन का उपयोग कहाँ, किस प्रकार की दिक्कत, मरीज को क्या दिक्कत, क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये सस्पेंशन सिरप पीने के लिए दिया जाता है। इस सिरप का डोज क्या होता है, ये सिरप कौन कौन सी दिक्कत, क्या मरीज को क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। ये सिरप कितना एम कितने एज तक दे सकते हैं, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। जैसे कि अगर किसी को एसिडिटी की समस्या रहती है, यानी अगर उससे गैस की प्रॉब्लम रहती है, गैस के प्रॉब्लम के कारण उसके सीने के नीचे यानी बीच साइड में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, सीने में जलन की समस्या रहती है, उसे खट्टे मीठे डकार के जैसा आने लगता है, उसका पेट भरा भरा सा लगता है गैस के कारण, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। जैसे कि अगर किसी को इंडाइजेशन की प्रॉब्लम रहती है, जैसे कि अपच की प्रॉब्लम रहती है या फिर सीने में जलन की समस्या रहती है एसिडिटी के कारण, तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि एसिडिटी के कारण उसका पेट फूला फूला सा रहता है, उसका खाना खाने का दिल नहीं करता है, ठक खट्टे मीठे डेकार के जैसा आने लगता है, उसे लगता है कि उसका पेट भरा भरा सा महसूस होता है, तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग पेप्टिक अल्सर की समस्या में किया जाता है। जब मरीज को पेप्टिक अल्सर की प्रॉब्लम रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है, जिससे उसका जो पेप्टिक अल्सर की प्रॉब्लम रहती है वो ठीक हो जाता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग जब किसी के पेट में काफ़ी ज़्यादा गैस की समस्या बनी रहती है या उसे गैस की दिक्कत हमेशा लगातार बनी रहती है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है, जिससे जो उसके पेट में गैस का प्रॉब्लम रहता है वो ठीक हो जाता है। जैसे कि पेट से संबंधित किसी भी प्रकार की दिक्कत परेशानी रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि गैस के कारण पेट में दर्द के जैसा महसूस होता है, जब किसी की गैस की प्रॉब्लम रहती है तो उसके सीने के नीचे काफ़ी ज़्यादा दर्द की प्रॉब्लम रहती है, उसे खाना खाने का दिल नहीं लगता है, खट्टे मीठे डेकार के जैसा महसूस होने लगता है, कभी कभी उसके पेट में काफ़ी ज़्यादा गैस की प्रॉब्लम के कारण पेट फूला फूला सा रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए ये सिरप दिया जाता है मरीज को पीने के लिए। चलिए अब हम आपको इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं, इस सिरप का क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। जैसे कि नोजिया की समस्या हो सकती है, उसे वोमिटिंग जैसा बूम महसूस हो सकता है, उसके सिर में काफ़ी ज़्यादा दर्द की प्रॉब्लम हो सकता है, उसे डायरिया का प्रॉब्लम हो सकता है। अगर ये सब प्रॉब्लम दिखे तो ये सिरप तुरंत बंद कर दें। चलिए अब हम आपको इस सिरप के डोज के बारे में बता देते हैं। जो इस सिरप का एडल्ट का डोज होता है, जैसे कि 10 एम एल सुबह, 10 एम एल शाम को इसे लेना होता है। और जैसे कि बच्चों में ये 5 एम एल लेने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। जैसे कि आपको पता होता है जो मेडिसिन का डोज होता है वो डॉक्टर मरीज की स्थिति और उसके कंडीशन और उसके बॉडी वेट को निर्धारित करके फिर इसका डोज बताते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी इंजेक्शन कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना लें।